दोस्तों नमस्कार, मैं Ajay Kumar Verma S C and B C. तो जैसा कि दोस्तों आप देख पा रहे हैं कि इस साइड के सारे के सारे मुर्गे उधर कर दिए गए हैं पार्टीशन लगा करके। ये देखिए इस तरह से। तो दोस्तों आप लोग को आज इस वीडियो में बहुत ही बेहतर जानकारी देने वाला हूं और सारी चीज़ें एकदम एग्जैक्ट बताने वाला हूं दोस्तों। तो आप लोग वीडियो पे बने रहें और अगर चैनल पे नए हो दोस्तों तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लें। वीडियो अगर पसंद आए तो वीडियो को लाइक करें और अपने दोस्तों में शेयर ज़रूर करें। दोस्तों सबसे पहली चीज़ क्या है, आज के डेट में ना सभी जगह पर दो चीज़ें बहुत ही कॉमन सी बीमारियां जो कि आपके फार्म के अंदर देखी जाती हैं, उनमें से नंबर एक पे आपका आता है दोस्तों, वो है आपका सीआरडी और दूसरी बीमारी जो है दोस्तों ई कोली है। ठीक है, ये दो ऐसी बीमारियां हैं दोस्तों जो कि अमूमन सारे फार्मों पे आ ही जाती हैं। इसके बाद एक जो सबसे बड़ी दिक्कत आज के डेट की है वो है आपकी वायरल की समस्या। वायरल दोस्तों पूरे देश में लगभग इस समय अटैक कर रहा है और दोस्तों बारिश तक ना, जब तक आपकी बारिश आएगी, ठंडी शुरू होगी, तब तक आपके फार्म के अंदर वायरल की समस्या बनी रहेगी। तो वायरल और इसके साथ में इकोली, सीआरडी, इन सारी बीमारियों को दूर करने के लिए दोस्तों जो हम इस्तेमाल करते हैं, जो हमारे मुर्गे का लास्ट स्टेज होता है दवाओं के रूप में, वो होता है आपका इंजेक्शन। दोस्तों इंजेक्शन ना, इंजेक्शन लगाने के लिए आपको सबसे ज़्यादा ज़रूरी क्या है कि किसी भी एक्सपर्ट आदमी का होना, क्योंकि अगर कोई भी बंदा एक्सपर्ट आदमी नहीं है इंजेक्शन देने में, वो गलत जगह पे अगर चिक्स को इंजेक्शन लग गया या मुर्गे को इंजेक्शन लग गया तो फिर वो मुर्गा रिएक्ट करके मर जाएगा, उसकी मोर्टेलिटी हो जाएगी दोस्तों, वो बच नहीं पाएगा। तो सबसे पहली चीज़ क्या है कि एक ऐसे व्यक्ति का होना जो जिसको आता हो, चाहे वो स्किन का हो, स्किन में लगाना हो, या उसके साथ में मांस में लगाना हो, थाई पे लगाना हो, या बहुत ऐसी भी दवाएं हैं दोस्तों, ऐसी भी जो कि गंबोरो वगैरह की जो आंख में भी दे सकते हो। तो यही मैं कहना चाहता हूं दोस्तों कि सबसे पहली ज़रूरत क्या है कि आप ऐसे अंदाजन किसी भी चिक्स को अपने इंजेक्शन ना दें, वरना आप देखते हैं कि जिस दिन आप इंजेक्शन देंगे उसके दूसरे दिन बहुत ही ज़्यादा मोर्टेलिटी आपको देखने को मिलेगी। तो सबसे पहले दोस्तों जब आप इंजेक्शन लगाने के लिए जाते हैं, चाहे वो जनता हो या कोई भी इंजेक्शन हो, तो आप अपने सारे चिक्स को एक जगह कंजस्टेड कर दें, एक साइड में कर लें, पूरे चिक्स को एक तरफ अगर जब आप करते हैं ना तो उससे क्या होता है कि आपको पकड़ने में सुविधा रहती है। एक साइड में कर दें सारे के सारे मुर्गे को। उसके बाद में बीच में आप इतना अच्छा लगाएं जो आपका पार्टीशन होता है, पार्टीशन आप बेहतर लगाएं और ऊंचा लगाएं थोड़ा, ताकि आपका मुर्गा या चूजा जो भी है वो इस पार से उस पार बिना दवाओं के या बिना आपकी इजाज़त के ना जा पाए। क्योंकि दोस्तों वो जो भी बिना इंजेक्शन लगा हुआ चूजा जाएगा उसके वजह से और बीमारी भी हो सकती है। तो आप ये ध्यान रखें कि एक भी चूजा आपका या एक भी मुर्गा आपके फार्म में बिना इंजेक्शन के छूटने ना पाए, ये बहुत ही ज़्यादा कंपलसरी है। इसके बाद दोस्तों दूसरी चीज़ ये है कि अब जब आप इंजेक्शन लगाना शुरू करते हैं तो उसमें क्या मिलाना होता है। तो दोस्तों अगर आप लोगों को कभी भी एक चीज़ ध्यान दे लीजिए कि जो वैक्सीनेटर है, वैक्सीनेटर को सेट करना सबको आना चाहिए। अगर आप वैक्सीनेटर को सेट नहीं करना जानते हैं और वैक्सीनेटर में एमएल नहीं पता लगा पा रहे हैं कि कितना एमएल दवा निकल रहा है, तो ये भी कहीं ना कहीं दिक्कत करता है। वैक्सीनेटर को सेट करने के लिए दोस्तों आपको अगर कमेंट रहा तो अगले वीडियो में मैं दिखाऊंगा कि कैसे वैक्सीनेटर को सेट किया जाता है और पूरा प्रॉपर उससे एक बार प्रेस करने पे दोस्तों कितना एमएल दवा निकलता है वो भी सारी चीज़ें आप लोगों को दिखाऊंगा अगर आप लोगों का कमेंट रहा तो। तो अब बारी आती है दोस्तों, ये सारा कुछ होने के बाद में अब बारी आती है कि आप जो भी इंजेक्शन या दे रहे हैं, चाहे वो जेंटा हो, अमिकासिन हो या कोई भी हो, तो ये कैसे दिया जाए, कितनी कितने एमएल में देना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप शुरुआती सप्ताह में देने जा रहे हैं तब तो आपको पॉइंट टू एम एल ही देना है शुरुआती पहले या दूसरे पहले हफ्ते में दस दिन के अंदर अंदर। अगर दस दिन से ओवर हो चुका है आपका चूजा, तब अगर आप इंजेक्शन देने जा रहे हैं तब आप उसको पॉइंट फोर एम एल कर दीजिए। पॉइंट फोर एम एल करने पे दोस्तों आप लोगों को किसी भी तरह का वाटर मिलाना नहीं है, क्योंकि ज़्यादा वाटर इंजेक्ट भी नहीं करना चाहिए। ज़्यादा दवा हो या पानी मिला हुआ दवा हो उसको चिक्स के बॉडी में इंजेक्ट नहीं करना चाहिए। तो इसके लिए दोस्तों सबसे पहले हमको क्या लेना है, हमको लेना होता है gentamicin, जो कि ये देखिए, ये है जनटा। ये आपका आईबी भी है, आईएम भी है, तो इसको ले लीजिए। और इसके साथ में दोस्तों तो ये देखिए यहाँ पे आप देख पा रहे हैं अमकासिन, जो कि दोस्तों बहुत ही अच्छी दवा है। और मान के चलिए कि बीमारी कोई भी हो, उस सब बीमारियों में काम करता है। उसके बाद में दोस्तों एक मल्टीविटामिन में एम करके एक इंजेक्शन आता है, जो कि आप लोगों को आसानी से किसी भी मेडिकल स्टोर पे एम मिल जाता है। ये ले लीजिए, इन तीनों को मिला करके आप इस तरह से बनाइए और फिर अपने इंजेक्शन में भर के इंजेक्ट कर दीजिए। बता रहे हैं दोस्तों कि इसको लगाने से आपके मुर्गे को बहुत ही फ़ायदा होने वाला है और आपकी मोर्टेलिटी भी रुक जाएगी और आप बेहतर से बेहतर रिस्पॉन्स भी मिलेगा आपको।